हम लोगों संदी कि शाकर नमस्कार ज्यानतु में आप समों का स्वागत है याद के से तेरायल गयुद्थल दूख को रेंकिन से प्रत्र Egko यानि सर्तों पर धारित होता है निवर मिलसे में और में यह को भूद पूछा वो फार्मूले पर बन गया भविश में पूछा जाने वाला प्रस्ण भी फार्मूले सी ही बनता रहे यहां कोई आवस्चक नहीं है इसलिए हम सभी छात्रों को दोनों मैथट को इंटर्टेन करना चाहिए आपके सामने एक प्रस्ण है चात्रों इस प्रस्ण में मोहन को पांच अस्थान भाएं खिसकाया जाता है लेकिन मोहन की एक्चल पॉजिशन कहा है किस पॉजिशन से पांच अस्थान भाएं खिसकाता यह क्लेर नहीं है लेकिन तो वह दाहिने से तीसवां अस्थान पर हो जाता है यदि पंक्ति में पचास व्यक्ति हैं तो मोहन का बाएं से पुर्व अस्थान कौन सा है इसको पहले पिक्टोरियल मेथट की दोरा हम लोग बनाने की कोशिस करेंगे उपर पहले बनाते हैं ध्यान देजे कुल बच्चों की संख्या या कु मोहन बिलकुल दाहिनी छोड़ पर है और वहां से खिसकाया गया यह हो सकता था या मोहन की स्थाति बाएं से इतनी है अब खिसकाया गया लेकिन इस नहीं कहा क्या मोहन की पुर्वेस्थाति बदाई नहीं मोहन को किसी अस्थान से पांच अस्थान खिसका दिया गया मतलब यह हुआ यह है मान लिजिए कि मोहन की पुर्वेश्थति अब वो मोहन खिसकेगा बाई और अर्थात इधर एक दो तीन चार और यह पाँच्वी पोजिशन पर चला जाएगा यह मोहन की नई या वरतमान कह लीजिए या कह लिजिए खिसकी वी स्थिति या पड़िवर्थिति स्थिति पचास बच्चों की संख्या में पचास व्यक्तियों की संख्या में मौहन यहां था यह माना गया है अब इसे एक, दो, तीन, चार, पाँच अस्थान बाई और खिसकाया गया तो एक कंडिशन दे रखा है तो वह दाहिने से तीसवें अस्थान पर हो जाता है राइट एंड से इसकी पोजिशन तीसवी हो जाती है यह तो दिया हुआ है अब यदी पंक्ति में पचास व्यक्तियों जो पहले से लिख चुके हैं तो बताएए मोहन का बाई से पुर्वस्थान कौन सा है बाई से ये वाला पोजिशन ये वाला पोजिशन आपका टार्गेट है इसके बाड़े पता करना है पिक्चर में साफ दिख रहा है लोगों को देखिए गार से अगर यहां से आप गिनती प्रारंभ करें और यहां तक जाएं तो ये इंक्लुडेट ये पोजिशन जो और दें आप तीस बच्चे होते हैं आउट ओफ फिफ्टी इधर बच्चे अगर तीस तो आप कहेंगे इधर बच्चे होंगे 20 ये तो सब समझ रहे हैं पच्चास मैनस तीस अब इस पोजिशन के इधर 20 लड़कों का होना यानि इसका क्रमांक 21 हो जाता है इसकी 22 हो जाएगी लेट से इसकी 23 इसकी 24 इसकी 25 और जो टार्गेट था वो आपका 26 हो गया और आप जवाब देते हैं 26 यानि यहां एक सवाल आप उठाएंगे ठीक है पाँची एस्थान खिसका क्याद जोटी है तो आराम से एक दो तीन चार पाँच लाइन खिंचकर आप समझ करें लेकिन बहुत ही अस्थान खिसका दिया गया पेंतालिस अस्थान पचासी अस्थान एकसो पच्छीस अस्थान तो कितनी लाइने खींचेंगे हम यह मैथट कैंसल इस मैथट से नहीं बनाना है फुरा मैथट चेंज चाथ देखिए फिर से बच्चों की संख्या 50 यह मोहन की ओल्ड इस्थती मांग लिए क्योंकि बदलेगा इसलिए इसको ओल्ड पोजिशन कर देते हैं और मोहन खिसक कर लेफ्ट की ओर चला आता है आप जैसे बैठे हैं उसे हिसाब से यह लेफ्ट होगा लेफ्ट यह कितना लेफ्ट भाई पांच अस्थान खिसक गया तो प्लस फाइप लिख दिया हम लोग पांच अस्थान भाई खिसकने से हुआ क्या वह दाहिने से तीसवे अस्थान पर चला गया यह राइट एंड यह दाहिने से तीसवे अस्थान पर चला गया अब ध्यान स देखिएगा यह इस पोजिशन से लेकर इस पोजिशन तक बच्चों की संख्या 30 out of 50 तो आवियस है इधर बच्चों की संख्या 20 होगी और इस लड़के का यह जो नई वाली पोजिशन है यह जो नई पोजिशन है इसका क्रमांग हो जाएगा 21 और कितना आगे ढूनना है आप पांच जोड देती हैं तो आपका जवाब मिल जाता है 26 जो आप देख रहे होंगे इस से पहले वाले में भी आया था लेकिन उसमें लाइन खीचना पड़ा यहां लाइन खीचना नहीं पड़ा अगर 45 पोजिशन इधर आता तो यहां पलस 45 रख लेते उसका रहेंक न दियान से देखिए गए इसमें अगर सर्तें बदल दी जाती हैं तो आप इस फर्मुले का इस्तेमाल कर लेंगे यह बैमानी हो सकती है दियान से देखेंगे इस प्रसने कहा कि कुल बच्चों की संख्या 50 है तो यह तो डेटा लिखा हुआ है और खिसका कितना अस्थान वो खिसका पांच अस्थान यह जोर नहीं देंगे यह खिसकने की पोजिशन है इसलिए हम पांच अस्थान लिख रहें यह खिसकने की पोजिशन है पांच अस्थान जब वो पांच अस्थान खिसकता है तो अंतर क्या आया इंपेक्ट क्या परा वो तीसवा हो गया राइट से नहीं उच्छा लेप्ट से पुर्वस्थान है देखिएगा पचास में से जब उधर व्यक्तियों की संख्या 30 तो इधर बच्चों की संख्या या व्यक्तियों की संख्या 20 होगी आप और हम दोनों समझ रहे हैं तीस उस साइड से जो डेटा दिया है पचास में से पचास में से तीस उधर तो इधर बच्चे कितने बच्चे 20 शीधा मैनस किजिए बीश लड़के की हालत में उसकी पोजिशन 21 और जितना अस्थान खिसका था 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 पांच और सीधा सीधा जवाब हम दे देते हैं 26 ये जवाब अब इस पर एक और प्रस्ण आप देखें मौके की देखते हैं कुल बच्चों की संख्या 100 मान लिए एक प्रस्ण है 20 अस्थान लेफ्ट में खिशक गया खिशकने वाली पोजिशन को प्लस में लिग देते हैं इसे करके 20 खिशकने के बाद वह 40 हो जाता है राइट से अब बताएए लेफ्ट से उसके पुर्विश्थति कौन सी होगी तो क्या करेंगे 100 में उधर 40 तो इधर बचे बचेंगे कितने 60 क्रमां के कितना होगा 61 और 20 अस्थान आपका खिशका था तो आपका जवाब हो जाएगा 81 81 पोजिशन मेरे समझ से अगर टाइप नंबर फूर का प्रसन मिलता हो तो आपने से तरपर पिटरियर मेथट को भी समझ रहे हैं इसकी व्याक्या लेनी जरूरी थी क्योंकि अगर इसके इस आधार पर बनाते हैं तो इसका मतलब आप प्रसन को खूब अच्छे से समझ रहे हैं और और पिक्टरियल मेथट से भी क्योंकि कई बड़े प्रसन ऐसे मिल सकते हैं जिनमें पिक्चर की भी आवसकता हो और कुछ फॉर्मूले से कुछ डेटा को अवेल भी कर सकें ये था टाइप नंबर चाल आई ये टाइप नंबर पांच जो सबसे इंपोर्टेंट होगा और इससे पहली वाले वीडियो में इससे पहली जो क्लास रेंकिंग की हुई थी इसी में आप से कहा गया था कि इस प्रसन को हम लोग बहुत कम समय में बनाएंगे से जलते याद रखेगा इस प्रसन में अस्थान परिवर्तन होता है दो लोगों का डेटा दिया जाता है और उन दो लोगों की डेटा से उन दोनों के अस्थान को बदलकर कुछ प्रसन को पुछे जाते हैं पॉसनको पढ़ेंगे पंक्ती में मोहन 22 से तीस्वे स्थान पर है और सोहन दाहिने से 20 एक डेटा लेट चेट Always rasa एक राइट से 20 समा यही दोनों आब प्रस्ण में गौर से देखेंगे भी अब दोनों ने अस्थान बदल लिए अस्थान बदलने का मतलब अदल्हा बदली कर लेना परस पर बदल देना इंटरचेंज कर लेना एक दुसरे की पोजिशन को मोहन का बाएं से एक्यावनमा पोजिशन हो गया अब इसी को पिक्चर से समझे एक पंक्ती में मोहन यह रहा मोहन बाएं से थीसमें अस्थान पर है बड़ा गौर से देखेंगे इस टाइप को यह बड़ा इंपोर्टेंट टाइप है इसको कम समय में बनाने की कोशिश करेंगे लेकिन पहले आप समझें और इसी पंक्ती में सोहन की पोजिशन दाहिने से बीसमें हो जाती है और सभी लोग जानते हैं यह अंडरिस्टूट बात है कि इधर बच्चों की संख्या आउट आउट अप 29 होगी और सोहन की उधर बच्चों की संख्या उनेश होगी यह हम आप दोनों समस्थे है नहीं अब दोनों अस्थान इंटरचेंज कर देंगे सोहन यहां चलाएगा और मोहन यहां चला जाएगा यही हुआ स्थान बदलने का मतलब अभी प्रस्न संपूर्ण नहीं हुआ है एक डेटा अभी देना बाकी है क्या है डेटा स्थान बदलने के बाद मोहन का बाएं से यह रहा मोहन बाएं से मतलब इधर से बाएं से मोहन की position 51 हो जाती है प्रसन ऐसा ही हो का या दहने से सोहन कभी दे सकता है कोई भी डेटा दे सकता है इस प्रसन को बहुत बारिकी से पहचानी है पहला प्रसन जो आप देख रहे हैं वो कर रहे है टोटल छात्रों की संख्या बताएए उचा जा सकता है दूसरा परसंद दोनों के बीच अर्थात दोनों के बीच में बच्चों की संख्या बताईये चातो तीसरे परसंद की जो बात है उसको हम लोग ध्यान से देखेंगे आप ध्यान दीजिए, दो लड़के मोहन और सोहन में अस्थान के बदलने के बाद मोहन का डेटा दिया गया, अब यह से सोहन का पुछेगा, मोहन का लेप्ट से दिया गया है, सोहन का राइट से पुछेगा, इस बात को ध्यान रखेगा, ऐसे तो वो तो पसनल लिखी देग जो लिखा भी अस्ठान बदलने के पाद सोहन का अस्ठान दाएं से कितना हो चाहेगा सोहन का पोजिशन पुच्छा है और वो भी पूच्छा किदर से बाई nine right end से में पुचना ही है उसको डेटा लेट से दिया मोहन का तो डेटा राइट से पुछेगा सोहन का ठीक दूसरा लड़का जो है एक उसके बारे पुछेगा अब तीनों प्रसंद को सबसे पहले हम लोग पिक्टरियल मेथड से जानेंगे इसको फिर देखते हैं अब देखें कुन छात्र निकालने जा रहे हैं हम लोग टोटल का मतलब होता है इस पोजिशन से स्टाट करें और इस पॉजिशन तक जाएं और सारे की गिंती कर लें तो वो टोटल हो जाता है मेरे साथ गिंती प्राराम किजिए अब यहां से गिंती प्राराम करेंगे और य यहां तक जाएंगे मोहं तक यह वाली पोजिशन तक तो बच्चे मिलेंगे आपको 51 यहां तक इस पोजिशन से यहां तक 51 मिले अब उधर 51 के उधर बच्चे कितने है 19 पोटर का मतलब यहां से लेकर वहां तक यानि यहां से लेकर यहां तक 51 अब फिर 51 के उधर 19 यानि कुल चात्रों की संख्या हो गई आपके पास 51 प्लस 19 यानि 70 बच्चे 70 हो गए कुल निकल गया दूसरा प्रस्ण मिडल बाली आती है ध्यान से देखिए मिडल का फॉर्मुला आप पहले भी वीडियो में देख चुके हैं TN माइनस M प्लस N होता है TN आप 70 निकाल चुके थे M प्लस N यानि 30 प्लस 20 यानि 50 अब बीच में आपका जबाब मिल गया है बेश यह बेच की वैल्यू आगई 20 एक TN आपने निकाला 70 दूसरा मिडल वाली वैल्यू निकल गई आपकी 20 अब तीशरा प्रस्ण यह जो सोहन की पोजिशन है राइट एंड से कितने नंबर पर होगा यह बताना है कितना एजी है देखें यहां से यहां बच्चे हुए 20 और आ गया 20 तो हो गया 40 यानि इसका क्रमांग हो जाएगा 41 यहीं तीशरा प्रस्ण था यह तीशरा प्रस्ण था या इधर से पूछा है ना इधर से तो कुल बच्चे आपके पास 70 थे हीं तो इधर के बच्चे को 29 को मैनस कर देंगे तो भी जवाब आपका थर्ड कोस्टन का जवाब मिल जाएगा आपको यह पिक्टोरियल मैथट के अधार पर हम लोग बनाते अब इसी प्रस्ण को आप एक अलग मैथट से बनाने की कोशिस करें यह बिल्कुल भिन्न मैथट है आप इसे पहली बार देखेंगे भी आप गौर से देखिएगा चात्रो यहां पर आपने इस्तेमाल किया है 19 डेटा था 20 यहां इस्तेमाल किया है डेटा 29 डेटा आपका था 30 यानि जब 30 डेटा हो तो 29 का इस्तेमाल 20 हो तो 19 का इस्तेमाल यह माइनस वन का क्या तरिका है यह क्या है इसको समझने के लिए हम लोग अब दूसरे मैथट का प्रियूब करेंगे उस मैथट को जड़ा गौर से देखना है राइट डाउन कर लिए होंगे आप लोग प्रशना से प्रीवर्तन और जैसे ही अस्थान प्रिवर्तन से समझनेट प्रस्ना आता है मेरी यह विक्षा होगी कि आपने इस सी तक पर इसी फ़र्मुले का प्रियूब करेंगे ध्यान दीजिए प्रस्ण में लेप्ट से 30 दिया गया था और राइट से 20 दिया गया था यह दोनों डेटा आप प्रस्ण में पहले से देख रहे होंगे इसमें कलम की जरुत है नहीं यह चिन्ह अस्थान बदलने का लिख रख लेते हैं और अस्थान बदलने के बाद वो लेप्ट से 51 हो जाता है यहीं प्रस्ण था ना एक डेटा 30 दूसरा 20 और तीसरा 51 तीन ही डेटा से मेलकर यह प्रस्ण बन रहा है एक M और N और एक अस्थान खिशकने के बाद का तो ध्यान के रखना है इस प्रस्ण में यूज वैल्यू समझना है यूज वैल्यू मतलब दिया 30 लेकिन यूज 29 का होगा दिया 20 यूज 19 का होगा नहीं जबकि M और N तो ठीक है M की वैल्यू यहां 30 दी गई है और N की वैल्यू यहां 20 दी गई है लेकिन इस प्रस्ण को बनाने के लिए 30 का यूज ना कर हम लोग 29 का यूज करते हैं और 20 का इस्तेमाल ना करें, हम लोग 19 का इस्तेमाल करते हैं, यह दूसरा मेतद, एक थर्ड मेतद भी लोग देखेंगे, आज़ यह सबसे पहले है, TN निकालने की कोशिस का, थर्ड वाली वैल्यू को आप लोग पकड़ रखे हैं 51, ध्यान से देखेंगे, यह वैल्यू दी क जब लैप्ट से देगी, तो राइट वाली यूज वैल्यू को जोर देंगे, 51, और उनीस मिलकर, हो गए 70, देखिए ये वैल्यू कहां से दी गई लेप्ट से तो करना कि हम लोगों को राइट वाली जो यूज वैल्यू होगी 20 दिया है लेकिन 19 इस्तेमाल होगा डायरेक्ट आप 51 प्लस 19 प्रावर 70 तो कह सकते थे टोटल और मिडल का फॉर्मूला टी एन मैनस एम प्लस एन होता है तो मिडल तो निकालने के लिए कोई दिक्कत ही नहीं है आप मिडल निकालने के लिए 70 पहले ही निकाल चुके हैं और उस समय M और N का योगफल आपके पास 50 दिया हुआ है ये रहा दूसरा जबाब बीच की स है अगर डेटा लेट से देगा तो राइट से पुछेगा और डेटा राइट से देगा तो लेट से पुछेगा जो भी पुछेगा वो नीचे तो लिखेगा ना देखा है न सोहन का स्थान दाहने से कितना होगा तो आप देखेंगे दो प्रकार की use value थी एक 29 और एक 19 की आपने 19 का उप्योग कर लिया है इस बाद 29 का करेंगे third question के लिए और total संख्या जो भी थी उसमें rest data जो आपका use value बच गया है उसको minus कर देंगे तो आपका third question का जवाब आ जाएगा यानि दाहने से सोहन का अस्थान 41 सोहन हो जाएगा अब इसको और short रुप दिया जाए देखिए third question को बनाने के लिए ये data avail करना परता है TN निकालना परता है इसमें तो हमारा समय निकल जा रहा है कुछ समय एक्स्ट्रा हो जा रहा है तो इसको देखने के लिए हम लोग एक काम करते हैं एक नया प्रस्था यारा करते हैं सुनिए एक लड़का left से 30 वही था question दूसरा लड़का right से 20 है अस्थान बदलने के बाद left से 51 यही question था छात्रो यही question था और थोड़ा change करते हैं इसी से आप समझ जाएं left से 20 right से 30 है किसी के position दूसरे लड़के की और अस्थान बदलने के बाद वो left से 51 हो गया तो तीन प्रस्थनों का जवाब दीजे क्या-क्या जवाब आपको पुछा जाएगा बताए पहला पुछा जाएगा TN दूसरा प्रस्थन आपसे हो सकता है middle का और तीसरा प्रस्थन चुकि ये data left से है data प्रस्थन जो है वो right से बनेगा यही तीन प्रस्थन होगा यहाँ भी पहरा प्रस्थन total number दूसरा दोनों के बेच चात्रों की संख्या और तीसरा data चुकी left से है तो ये right से ही पुछेगा और अगर वह data right से होता तो left से पुछता है नहीं आईए वहाँ दोनों में सबसे पहले tn निकालने की कुशिस करेंगे बहुत भारिकी से देखना है इसको tn निकालने के लिए इस value में 51 में 51 की value किदर से दी गई है left से right वाली use value not 20 19 19 जोर देंगे आपका जवाब बोटा लागया आगया जवाब यहाँ पर third value जो आपको 51 दिया है लेकिन यह value left से है तो right की use value अर्थात 29 आप इसमें जोर देंगे आपका जवाब मिल जाएगा 80 यह total आगया आईए middle बहुत आसान TN में से M प्लस N की value घटा देनी है आपको जवाब मिल जाएगा यहाँ पर TN 80 M प्लस N का योगफल आपको 50 है घटा देंगे बीच की संख्या निकल जाएगा चातरो third question, third question को बिना किसी कलम के मदद आप कैसे बना सकते हैं इसको बारेकी से देखने की जवत ध्यान से दिखिएगा क्या कह रहे होंगे यह question right से पूछा गया data आपके पास तीन ही है एक 30, एक 20 और एक 15 चोड़िए भी 70 को तीसरा प्रस्ण जो सबसे ज़्यादा important है IMP लिख देते हैं third questions के लिए यह पूछने की संभावना काफी बनती है और इसको पास से छे सकंड में आप आराम से निकाल सकते हैं डेटा इस यही तीन डेटा यही तीन रहेगा इसी से बनाना है प्रस्ण कहां से पुछा राइट से यह third value को तो आपको पकड़े रहना है पकड़े रहेंगे आपका प्रस्ण राइट से है जड़ा ऊपर चेक किजिए तो डेटा में राइट की वैल्यू इन दोनों में से बड़ी है या चोटी लेट और राइट में राइट की वैल्यू छोटी है तो क्रिया माइनस की करेंगे यह ध्यान रखना है फड़ो वहाँ चलिए तो 51 को तो पकड़े रहना है value राइट से पुछा और यह राइट की वैल्यू यहां इन दोनों में से बड़ी है इसलिए क्रिया कैसी होगी प्लस की अब जोरना क्या है या घटाना क्या है तो दोनों तरीकों में दोनों प्रस्टों में इसके डिफरेंस को इसका डिफरेंस है 10 इसके 10 को मैनस कर दीजिए आपका जवाब 41 आ जाएगा और यहां पर प्लस करना है इसके डिफरेंस को यहां भी डिफर 10 है यहाँ 10 जो रेंगे आपका जवाब आजाएगा समझें तीसरे प्रसंद के लिए इससे पहले वाले अगर मैथट के बात करेंगे तो थर्ड कोस्टेन के लिए ये 70 निकालना मेंडिटरी था टोटल तभी आप निकाल सकते थे हम लोगों ने क्या किया अब थर्ड कोस्टे बालने के लिए जो डेटा तीन हमको मिलता है फहला एम दूसरा एन और तीसरा अस्थान खिशकने वाला इन तीनों डेटा के आधार पर ही तीसरा कोस्टन भी बन जाता है यानि समझे प्रस्न में ही उत्तर छेपा रहता है वैली वैल्यू दी हुई दूसरी वैल्यू भी द से गिया है उसन राइट से पूछा है अब चलते हैं कोस्टन पर राइट और लेट में से वैल्यू बड़ी किसकी राइट से पूछा और राइट की वैल्यू छोटी मिल जाएगी तो क्रिया मैनस की होगी और देखिए यहां पूछा राइट से और राइट की वैल्यू विश्वास होगा आपको कि भाई आप प्रस्ण को इस मैथर से जरूर बनाएंगे इसमें सब्सक्राइब क्लियर है अस्थान परिवर्तन वाला प्रस्ण है आराम से आप बना सकते हैं इसको जरूर कोशिश किजिएगा एक प्रस्ण और आपके शमने आगया म्यूच्व रिलेशन का प्रस्ण है आरून एलियास से तेज दौरता है पहले बनते देखेंगे इसमें मौलिक बातों को भी हम बताएंगे आप इसको छोटा करें तो जगह का इस्तेमाल हो आरून एलियास से तेज दौरता है क्या लिख एलियास से तेज दौरता है ऐसे लिख दिए किन्तों दिनेश जितना तेज नहीं यानि दिनेश अरून से भी तेज दौरता है दिनेश चंदर से तेज दौरता है तो चंदर यहां हो सकता है चंदर यहां चंदर यहां चंदर यहां पता नहीं चंदर कितनी जगह पो सकता है चुब दिनेश से दिनेश चंदर से तेज दौरता है चंदर की पोईशन कहीं भी हो सकती है अलियास और अरून से तो कंपेर क किया ही नहीं इस प्रस्ने तो इसकी पोजिशन कई जगों पर बन जाती है किन्तु विक्रम जितना तेज नहीं चंदर जो है विक्रम के इतना तेज नहीं दौरता है अब चंदर विक्रम के इतना किंतो किंतो विक्रम जितना तेज नहीं यानि चंदर और विक्रम में कौन विक्रम तेज दौरता है चंदर से ये मामला आपका बन जाता है अब चंदर की पोजिशन क्लियर है नहीं तो विक्रम तो कहें भी हो सकता है एक तरीका ये आप लोग अजमाते हैं इन जातरों ध्यान देंगे यहां पर आप किंतु सब्दी यहां देख रहे हैं और भी कई प्रकार के सब्द देंगे जो जो की अब क्या करेंगे इस कंडिशन में अब देखेंगे जैसे पहले प्रसन को पढ़ रहे थे अरुन एलियास से तेज दोरता है यह समझ में आ गया जैसे ही यह वाला कंजंक्शन आया संजोजक किंतु दिनेश जितना तेज नहीं तो यहां एक बात आती है कि किंतु किसके बा बारे या अरुन के बारे अब फिर यहां भी आप देखेंगे किंतु मेरा हुआ है तो फिर यह इस से पहले दो सब्जेक्ट दिनेश और चंदर इन दोनों से अगर कंपेर किया जाए तो एक्चुरी इस किंतु के जगा पर चंदर या दिनेश लगेगा इसके लिए हम लोग वर्क करें ध्यान से देखेंगे चात्रों जो और जो की हम इसके अलावे और कॉमा भी इस ही में आ जाएगा कॉमा एवं तथा किंतु परंतु बलकी यद्यपी बावजूद आदी आदी चात्रों जब जो और जो की नामक संजोजक हो तो आप सब्जेक्ट नंबर दो और बाकी से सभी संजोजकों के लिए सब्जेक्ट नंबर वन का इस्तेमाल करेंगे अब है कि एक और दो नंबर की पाचान कैसे होगी कौन सा सब्जेक्ट एक नंबर और कौन सा दो नंबर इसके लिए कुछ बाते आपको देखनी होंगे ध्यान से देखेगा एक बी से बड़ा है लेकिन सी से छोटा है अब लेकिन किंतु प्रंतु जो और जो की तो है नहीं जो जो की होता तो दो नंबर के बारे सोचते अब लेकिन की जगह पर आपको सब्जेक्ट नंबर एक सोचना है और आपके पास ओप्शन या तो A या तो B संजोजग से ठीक पहले आने वाले सब्जेक्ट के सब्जेक्ट और प्रेडिकेट से इसका निर्धारन संजोजग का निर्धारन किया जाना है और चुकी लेकिन है तो एक नंबर का सब्जेक्ट उनके आने के क्रमानुसार होगा ऐसा भी नहीं इन दोनों में mutual relation क्या है बड़ा होणे का अब ध्यान से देखिए जो दो सब्जेक्ट दिया है इसमें से या इस mutual relation का वास्तविक हग कौन रखता है यह रखता है यह बड़ा है तो A एक नंबर का subject हो जाएगा और B दो नंबर का यानी जो mutual relative हो उसके लिए इस्तेमाल करेंगे हम लोग subject number one पहली बाद और जिसके मुकाबले जिसके respect में जिसके मुकाबले वह MR होगा यानि mutual relative हो वह होगा subject number two ये ये बात अब यहाँ mutual relation क्या है बड़ा relative कौन है mutual relative ए इसलिए एक number का subject ये और किसके मुकाबले बड़ा है ब के मुकाबले तब भी subject number two होता है इस प्रकार आप चुनाव एक और दो का कर पाएंगे तब ही एक प्रस्न आप देखेंगे इसको बना ही लेते हैं A B से बड़ा है A को B से बड़ा हमने कर दिया लेकिन की जगा पर A समझा जाएगा यूं समझेगे यहाँ A लिखा है A C से छोटा है तो A C से छोटा हो गया अब एक प्रस्न और देखिए A C B बड़ा है A से B बड़ा है जो Q से बड़ा है A से A से B का बड़ा होना हो गया आया संजोजक जो तो जो की जगा पर आप भूझेंगे subject number 2 चुकि जो और जो की के लिए एक नम्बर का और B دो नम्बर का लगता है लेकिन शातरों इन दोनों के बीच mutual relation है बड़ा होने का और बड़ा B है इसलिए B एक नम्बर का subject माना जाएगा और A दो नम्बर का subject माना जाएगा बी A के मुकाबले पड़ा है इसलिए यहां आपको जोकी जग़पर A लेना चाहिए हब हो गया A Q C पड़ा है यह देखिए प्रस्थन मला यह काम आपको करना है जो और जोकी के लिए सब्जेक्ट नमबर 2 को करना है सेस सभी संजोजगों के लिए subject number एक का परियोग करना है हाँ जिसका जिसकी उसका उसकी होगा तो उसको आप कम से कम संजोजग के तरह इस नियमा नुसार निधारित नहीं करेंगे possessive case है उसमें निधारन करता है तो उसको sense of imagination of writer या setter moderator लेखक की कलपना के अधार पर करना होगा जब जिसका जिसकी उसका उसकी का मामला आएगा तो ओहो प्रस्नों का जब अभ्यास होगा हम लोग उस प्रस्न के अभ्यास के क्रम में हम लोग कई प्रसनों को म्यूचर डिलिसम्ग के प्रसनों को भी देखेंगे एक प्रसन ऐसा भी कुछ सब्दों को उनके सार्थक करम में सजाने की बाथा थी सार्थक करम एसेंटिंडिंग और या डिसेंडिंग और दोनों में हो सकता है इसके लिए आपको आपसन की तलास करनी होगी, आपसन से सलाह मस्विरा करना होगा जैसे एक की, डोर, लॉक, रूम और सिचोन है तो इसको एक खास कहानी का रोप दीजिए न सार्थ अक्रम बन जाएगा जैसे सबसे पहले आप क्या करती है, क्या करना चाहिए हम लोगों को चाबी है, आई दर्वाजा भी है, लॉक भी है, आप ऐसा करें सबसे पहले अगर आप चाबी लेते, नहीं, ताला खोलते तो दर्वाजा आपका खुल जाएगा, यानि एक, तीन, दो एक, पहले चाबी लेते हैं, ताले को खोल देते हैं, अगर दर्वाजा खोले या दर्वाजे कुल कर प्रवेश करें, कहां, रूम में, और फिर जाकर आप स्विच अन करते हैं, अब आप ये दिमाग नहीं लगा देंगे, मेरा स्विच है, रूम बाहर ये तो हम क्या करें, इसके according आपको देखना होगा, सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले आपने क्या किया, लिया, सबसे पहले, चाबी, सबसे पहले switch on तो छोड़ देजिए, एक number, एक number दो दो जगा पर है, लेंगे की से क्या खुलेगा lock, इसके बाद क्या खोलना है, दरवाजा, आँ दरवाजा के बाद room में प्रवेश, और then switch on, यह आपका एक सार्थक क्रम हो गया, यह काम switch on, room में दरवाजा lock की reverse order भी हो सकता था, इस बात का ध्यान लखेंगे, तो की कितने number पर, महसजा हुआ है देखिए, एक दो तीन चार पाँच, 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 एक तीन दो, अब देखिए, एक वाना की के बाद lock, lock के बाद दरवाजा खोले, room में प्रवेश किये, switch on हुआ option आपको support कर नहीं रहा है, आपका option one से start होने वाना दो, इस पर तुरत जाकर बेचार कर लेंगे आप, one key, third lock, then door, then room, then switch, ठिक तो है, एक, तीन, एक तीन दो होना चाहिए, यह miss कर रहा था, ठीक है, वैसे आप हमेशा इस परसन को बनाने में एक बात का ख्याल रखेंगे, option पर भारी नज़र रखिएगा, option, option बहुत मदद करेगा इसमें, एक परसन और लेते हैं, option पर नज़र रखकर के जड़ा बनाने, इस में बहुत option की जड़र तो नहीं दिख रही है हमारे समस्य, हमारे समस्य तो नहीं दिख रहा है, क्योंकि सबसे छोटा तो लेटर होगा इसमें, चार नमबर, लेटर कई लेटर से बन जाएगा आपका word, एक, चार और एक से option support वो हो, यह नहीं, दो-दो support, word, word से क्या बन ज चार एक तीन एक ही जगह है, अब तो आगे जांच की जरत है नहीं, वैशे पांच दो, फ्रेज और फ्रेज से बनेगा वाक्यांस और वाक्यांस से बन जाएगा आपका paragraph, एक, चार एक, तीन, पांच दो, तो आप इस प्रसन को बनाने के लिए निश्चित तरपर option पर गा हो गया, काइम हुआ, आएगी पुलिस, ले जाएगी जज्च के पास, अच्छी के एडवाकेट होता तो एडवाकेट हम लोग पहले कर लेते, जज्च के पास अब तो option सपोर्ट कर दिया हम लोगों को तीन, एक, तीन, एक, चार यहां है, फिर पांच, जज्ज्मेंट में पनिस कर दिया जाएगा, तो five and two, तो ऐसे सब्दों को सार्था क्रम में सजाने के लिए, आप सीख रहे थे, आपको क्या करना है, option का सहरा लेना है, option पर गार ही नजा रखनी है, एक और प्रस्न है, एक और प्रस्न है, पत्ति, फल, तना, जर और फूल, देखने से लग जर जर से जैसे उपर चलेंगे, आपको मिल जाएगा stem, सही है, रूखिएगा, रूट कितने नंबर पर था, चार नंबर पर, stem था, तीन पर, चार तीन से option support है, अब पत्ति, पत्ति के बाद क्या बनेगा भाई, पत्ति के बाद फूल या फल, पहले फूल, नहीं, पत्त ब बन जाता है आपका फल, फलावर कितने नंबर पर, पांच नंबर पर, और फूट दो नंबर पर, आपका जबाब चार तीन, एक पांच दो, चार तीन, एक पांच दो, ये रहा, चार तीन, एक पांच दो, तो इस परकार आप जब ट्रैक्टिसेशन होगा, हम लोगों का र process करेंगे सब्सक्राइब पूरा मदद लेंगे एक प्रसन आपके शामने चात्रों आगया टाइप नंबर एट इस सिसन का आखरी टाइप रैंकिंग की आखरी टाइप इसके बाद प्रसनों को बनाने का काम प्रारम होगा एक कछा में यह टाइप एड जो है ना सभी टाइप को मिला कर ही एक टाइप इसको बनते वे देखेंगे सब लोग बॉजन गर्स की संख्या अलग की गई है एक कछा में उल्चात्रों की संख्या दे दी गई कुल चात्रों की संख्या दी गई कितनी भई 36 अचा देखें तो यहां चित्र को ध्यान से देखी गए थोड़ा और चोटा किजिए इधर कर देजिए इसको एक कछा में कुल चात्रों की चंख्या चत्य यह रहा 36 आतो 36 में क्या है इस प्रस्ट में बॉइज भी है और गल्स भी है इस में दोनों है जिसमें लड़कों और लड़कियों की संख्या समान है यानी जितने बॉइज उतने गल्स 36 में यानि 18 boys and 18 girls दोनों जयन्त एक लड़का है उपर से 19 स्थान है उपर से मतलब ऐसे ही ड्रॉ करेंगे न जयन्त उपर से उपर से 19 स्थान है यह 19 स्थान है इसका मतलब इसके उपर में बच्चों की संख्या 18 जिनमें से कुछ boys और कुछ girls होंगी नहीं अब टोटल तो आपके पास 36 है जयन्त के नीचे इतने बच्चे होंगे 36 minus 19 नहीं कितने बच्चे को जाएंगे 16 में नहीं चला जाएगा 7 और 17 बच्चे होंगे 17 बच्चे होंगे इन 17 में से कुछ के boys होने की और कुछ के girls होने की हम लोग सारा कुछ निकाल रहते हैं देखेंगे बाद में क्या पूछा है तब ही कहता है अगर जैंत के बाद तीन लड़के हैं जैंत के बाद तीन लड़के हैं इतने में से 17 में से तो अभी ऐसे लड़कियां कितनी होंगी 14 निकला या निक और जैंत के बारे पहली ही कह दिया था कि ये बाद है आप देखिए कहीं लिखा है जैंत एक लड़का है अब उपर की संख्या कैसे निकालेंगे अच्छा बाद कितने चाहिए आपको 18 में से बाद ढूलिए 3, 1, 4 तीन बाद जैंत के नीचे और एक जैंत स्वैम तो कुल बाद की संख्यावी तक 4 मिली बुंड़नी कितनी थी 18 में से 4 मिल गया बचा कितना 14 कहा है उपर में कितने में से 18 में से 14 लड़के तो 4 लड़कियां सारा डेटा आ गया चेक करें लड़कियां 18 होती है याने गिनते हैं न चार लड़की यहां 14 लड़की यहां 18 तो होगी प्रस्न बिल्कुल सही बन गया अब देखिए जैंत के उपर में कितने लड़के हैं जैंत के उपर में लड़कों की संख्या 14 है आपका जवाब 14 आया इस प्रकार रैंकिंग की बनियादी बातों को हम लोग टाइप बद्ध कर पढ़ रहे थे अब बाड़ी आएगी रैंकिंग के कई प्रस्नों को कई इंपोर्टेंट प्रस्न को बनाने के शरी पितिक्छा करेंगे हम लोग आप सभी लोग लगातार वीडियो में बने रहेंगे और हमारा मनोबल उचा करते रहेंगे इसी आसा के साथ पुनाहामंतरित करते हैं अगले वीडियो के लिए आपको धन्यवाद